Good morning. Morning sir. ठीक है, टी-शर्ट ही रहेगी क्या लगातार? चल रही है।
नमस्कार, मैं कशिश और स्वागत है आपका next9news में। आखिरकार rahul gandhi t-shirt क्यों पहनते हैं, ये सवाल यहाँ पर हर किसी की जबान पे बना हुआ है, क्योंकि बारिश हो गई, गर्मी हो गई, धूप हो गई और यहाँ पर अब तो सर्दी हो गई, लेकिन rahul gandhi t-shirt में ही नजर आ रहे हैं। आखिरकार उसकी वजह क्या है? तो बीजेपी वाले कहते हैं कि सिर्फ और सिर्फ यहाँ पर जनता की जो मतलब कि फीलिंग्स है, भावुकता है, उसको अपनाने के लिए, एक अच्छी इमेज क्रिएट करने के लिए rahul gandhi यहाँ पर टी-शर्ट पहने हुए नजर आते हैं। इस तरीके से यहाँ पर अपनी बात रखते नजर आए बीजेपी वाले। लेकिन अगर देखा जाए कहीं ना कहीं तो यहाँ पर और भी सवाल लगातार खड़े हो रहे हैं rahul gandhi की टी-शर्ट को लेकर। एक खास वीडियो आपके साथ साझा करेंगे जिसमें क्या कुछ कहते नजर आए यहाँ पर rahul gandhi. लेकिन उससे पहले आपको बता दें कि यहाँ पर बीजेपी आरएसएस पर अपना गुरु मानता हूँ, ये rahul gandhi का बयान सामने आया। उन्होंने साफ तौर पे कह दिया, अगर मैं टी-शर्ट पहनता हूँ तो उससे किसी और को क्या तकलीफ है, मुझे ठंड नहीं लगती, मुझे ठंड से डर नहीं लगता। साथ ही साथ यहाँ पर बीजेपी वालों ने एक और राय दी। उन्होंने कहा अगर सुरक्षा में चूक हो रही तो बुलेट प्रूफ गाड़ी का इस्तेमाल कीजिए। तो rahul gandhi ने कहा कि यात्रा में मैं बुलेट प्रूफ गाड़ी का इस्तेमाल क्यों करूं, ये मेरी मर्जी है और यहाँ पर जो भी हो रहा है वो बीजेपी का सिखाया हुआ है, बीजेपी के करने पर ही, कहने पर ही ये सब कुछ हो रहा है। इस तरीके की बात rahul gandhi लगातार यहाँ पर कहते नजर आए। आगे आपको बता दूं कि दरअसल bharat jodo yatra से डर चुकी है बीजेपी, ये लगातार यहाँ पर नेता कहते नजर आ रहे हैं, लगातार ये कहते नजर आ रहे हैं कि यहाँ पर bharat jodo yatra को रोकने के लिए कोरोना तक का बहाना बना दिया गया था। चूक में कमी हो, यहाँ पर सुरक्षा की चूक हो रही है, वो भी एक बहाना बनाया गया है और ये सब कुछ सोच समझ के किया जा रहा है बीजेपी की तरफ। इस तरीके से rahul gandhi और उनके समर्थकों ने लगातार बीजेपी पे निशाना लगाया। तो चलिए वो वीडियो भी आपको दिखाते हैं जिसमें rahul gandhi ने किस तरीके से यहाँ पर बीजेपी पर निशाना साधा और अपनी टी-शर्ट को लेकर यहाँ पर कुछ खुलासे भी किए।
यात्रा उत्तर प्रदेश जा रही है और वहां पर भारतीय जनता पार्टी के सांसद वरुण गांधी वही भाषा बोल रहे हैं जो भाषा आप बोल रहे हैं, जो भाजपा के नेता नहीं बोलते। क्या वरुण गांधी के लिए कांग्रेस पार्टी में जगह है? क्या वरुण गांधी को आप चाहेंगे वो bharat jodo yatra में आए?
भैया ये आपको हमारे जो कांग्रेस प्रेसिडेंट है, ये सवाल आपको उनसे पूछना पड़ेगा।
भारत जोड़ो यात्रा में वो आए तो स्वागत है उनका।
स्वागत किसी का भी है, बट वो बीजेपी के हैं तो उनका वहां पे प्रॉब्लम तो होगा।
और गुलाम नबी आजाद?
अब वो आप उनसे पूछिए, पहले पता नहीं, मुझे ही कंफ्यूजन हो गई है, पता नहीं अब क्या बोलूं। कांग्रेस के मतलब सीनियर नेता हैं, बट मुझे कंफ्यूज कर दिया कि मतलब कभी बाहर कभी अंदर, कभी बाहर कभी अंदर, कभी अंदर कभी बाहर, पता नहीं मुझे।
सर, लगातार आप चीन पे सवाल उठाते रहे।
आपने पूछ लिया आज, मैं अभी अभी बोलने वाला था कि चीन का नहीं पूछा। हाँ
सर, आपने जयपुर में भी सरकार से जवाब मांगा था, पार्लियामेंट सेशन भी चल रहा था, पार्लियामेंट में भी आप लोग चर्चा की मांग कर रहे थे, सरकार वहां भी तैयार नहीं हुई। अब rahul gandhi का क्या स्टैंड है, क्योंकि लगातार आप ये कह रहे हैं कि अतिक्रमण हो रहा है, वहां सीमाएं सुरक्षित नहीं है।
देखिए, सबसे पहले मैं एक बात क्लियरली कहना चाहता हूं, मैं शहीद परिवार का हूं। मेरे पिता शहीद हुए और मेरी दादी शहीद हुई। यहां पे कोई है जिसके फैमिली में कोई शहीद हुआ? कोई है यहां पे? आप हैं? हाँ, आपके ब्रदर। तो आपको मालूम है कि कैसी चोट लगती है, क्या फीलिंग आती है, ठीक है। तो मैं समझता हूं और मैं जानता हूं जब एक युवा अपनी जान देने के लिए खड़ा होता है और जब वो शहीद होता है तो उसके परिवार को क्या होता है, मैं जानता हूं, समझता हूं। और बीजेपी के टॉप लीडरशिप में कोई नहीं है जो समझता है। ये मतलब अच्छी बात खराब बात नहीं है, बट रियलिटी है कि उनके परिवार में कोई उनके पिता या उनकी दादी शहीद नहीं हुए। तो मैं बहुत क्लियरली समझता हूं और मैं ये भी चाहता हूं, मेरी जनरल अप्रोच ये है कि मैं चाहता हूं हमारा एक भी सिपाही किसी भी फोर्स का ना शहीद हो। ये मेरी स्टार्टिंग पोजीशन है कि मतलब मैं ये नहीं चाहता हूं कि हम इस चीज को कैजुअली लें कि हम सेना को राजनीतिक फायदे के लिए यूज कर रहे हैं और उसका नुकसान हमारे जवानों को, उनके परिवारों को हो। तो ये मेरे लिए बिल्कुल मतलब सैक्रोसैंक्ट है, मैं ये नहीं करना चाहता हूं, ठीक है। मगर और जो हमारे, मैं समझता हूं जो बॉर्डर पे हमारे जवान आज खड़े हैं, आप मेरी टी-शर्ट की बात कर रहे हो, मगर मैं जानता हूं वहां आज खड़े हैं सियाचिन में, उधर हिमालय पे, मैं जानता हूं कि उनको क्या डिफिकल्टीज सामना करनी पड़ती है और मैं उनसे प्यार करता हूं हर सोल्जर से, और मैं चाहता हूं कि उनको कुछ ना लगे, चोट ना लगे। जब नेशनल लेवल की लीडरशिप स्ट्रेटेजिकली काम नहीं करती है। इंटरनेशनल रिलेशंस में, जियोपॉलिटिक्स में एकदम रिस्पॉन्स आता है। और हमारी सरकार ने जो चाइना का मामला है उसको कंप्लीटली मिसहैंडल कर दिया है, ठीक है। और मैं आपको मेरी थिंकिंग है, देखिए हमारी फॉरेन पॉलिसी का क्या लक्ष्य था और कांग्रेस पार्टी ने सक्सेसफुली क्या किया था कि चाइना को और पाकिस्तान को एक कभी नहीं होने देना है। यह सेंट्रल हमारा कॉन्सेप्ट था, ठीक है। और यह काम हमने बहुत सक्सेसफुली किया यूपीए 2 तक। आज पाकिस्तान और चाइना एक हो गए हैं और यह कोई मामूली बात नहीं है, यह बहुत गहरी बात है, यह डेंजरस बात है, ठीक है। और ये क्यों हुए हैं? क्योंकि हमारी सरकार ने मिसहैंडल किया है, हमारी सरकार ने फॉरेन पॉलिसी को मिसहैंडल कर दिया है और जो ब्रॉड स्ट्रक्चर है फॉरेन पॉलिसी का उसको वो समझे नहीं, ठीक है। अब मैं कह रहा हूं कि ये दो एक हो गए हैं, अब रिस्क है और कहीं ना कहीं ये कुछ ना कुछ करेंगे। और पहला कदम इन्होंने ढोकलाम में लिया और दूसरा कदम इन्होंने लद्दाख में लिया। मेरे लिए, मेरी व्यू पॉइंट से ये प्रिपरेशन है। अगर नहीं है तो बहुत अच्छा, मगर मुझे लग रहा है कि ये प्रिपरेशन कर रहे हैं। और मैं सरकार को कह रहा हूं कि it is not if, it is when. Meaning अब आपको पूरी प्रिपरेशन करनी है और उस प्रिपरेशन में दो तीन चीजों की जरूरत है। सबसे पहले आपको सेना, वायुसेना, नेवी, जो भी हमारे स्ट्रक्चर्स हैं उनकी बात सुननी है। वो क्या कह रहे हैं उनकी बात सुननी है, उसकी रिस्पेक्ट करनी है। इसका मतलब जो आप पॉलिटिकल यूज कर रहे हो उसको आपको बंद करना पड़ेगा एकदम, ठीक है। दूसरी बात, जो हमें प्रिकॉशंस लेने हैं और वो मिलिट्री प्रिकॉशंस हैं मगर नॉन मिलिट्री प्रिकॉशंस हैं, वो आप शुरू कर दीजिए। तीसरी बात, जो बॉर्डर पे हो रहा है उसको आप छुपाइए मत, क्योंकि चाइना को मैसेज जा रहा है। देखिए, चाइना 2000 स्क्वायर किलोमीटर हमारी जमीन ले गया है। चाइना को मैसेज, प्रधानमंत्री जी ने कहा कि कोई अंदर नहीं आया, मैं आपके घर के अंदर आ गया, ठीक है। और फिर मैंने आपसे कहा भैया मैं नहीं, आपने मुझसे कहा कि नहीं तो आप तो आए नहीं, तो मैं कौन सा मैसेज ले जाऊंगा?
तो ये मैसेज उनको जा रहा है। तो हमें क्लियरली ये कहना है, भैया आप अंदर आए हो, पब्लिकली कहना आप अंदर आओ, निकलो यहां से। तो ये सरकार इस पे कंफ्यूजन में है और मैं चाहता हूं कि ये कंफ्यूजन हटे। अब मेरे बारे में क्या करते हैं, जब मैं सरकार की बात करता हूं एकदम कहते हैं मैं आर्मी की बात कर रहा हूं। नहीं, मैं आर्मी की बात नहीं कर रहा हूं, मैं सरकार की बात कर रहा हूं। सरकार में और आर्मी में फर्क है। सरकार ने गलत निर्णय लिए हैं तो सरकार को आर्मी के पीछे, नेवी के पीछे, एयरफोर्स के पीछे नहीं छुपना चाहिए। ये कायरता है। और सरकार को ओन अप करना चाहिए कि हमने ये किया, ये गलती हुई, अब इसको हम ठीक कर रहे हैं और हम उनको मदद करेंगे। पूरा ऑपोजिशन, सिर्फ मैं नहीं, पूरा ऑपोजिशन सरकार को मदद करेगा। मगर बताइए तो क्या हुआ?